श्रीधर पाठक की प्रमुख पंक्तियाँ जो कि परीक्षाओं के हिसाब से बहुत ही महत्वपूर्ण हैं और net में इनकी पंक्तियाँ आती रहती हैं, उन पंक्तियों में ये प्रमुख हैं, आप इन्हें जरूर पढ़ें। निज भाषा बोलहूँ लिखहूँ पढ़हूँ गुनहु सब लोग, करहूँ सकल विषयन विषय निज भाषा उपयोग। ये अपनी भाषा के संबंध में लिखते हैं और इनकी प्रमुख पंक्तियां हैं, जगत है सच्चा तनिक न कच्चा, समझो बच्चा इसका भेद। प्रकृति यहाँ एकांत बैठी निज रूप संवारती। लिखो न करो लेख निबंध, श्रीधर सम सब कवि स्वच्छंद। और इस भारत में बन पावन तू ही, तपस्वियों का तप आश्रम था। जग तत्व की खोज में लग्न जहाँ, ऋषियों ने अभग्न किया श्रम था। महावीर प्रसाद द्विवेदी की प्रमुख पंक्तियाँ। सुरम्य रूपे रसराशि रंजिते, विचित्र वर्णाभरणे कहाँ गई। अलौकिकानंद विधायनी महा, कवींद्रकांते कविते अहो कहाँ। मांगल्यमूलमय वारिद वारि वृष्टि। इस तरह की जो कविताएं हैं इनकी, वह बार बार परीक्षा में आती हैं, इसलिए आप इन्हें जरूर पढ़ें। सारी प्रजा निपढ़ दीन दुखी जहाँ है, कर्तव्य क्या न कुछ भी तुझको कहाँ है। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, इनका जो है काव्य पंक्तियाँ परीक्षाओं में पूछा ही पूछा जाता है और इनकी जो रचना है प्रिय प्रवास, वह तो आपके net सिलेबस में भी है, इसलिए आप इनकी पंक्तियों को जरूर पढ़ें। दिवस का अवसान समीप था, गगन था कुछ लोहित हो चला। तरु शिखा पर थी अब राजती, कमलिनी कुल वल्लभ की प्रभा। प्रियपति वह मेरा प्राण प्यारा कहाँ है, दुख जल निधि डूबी का सहारा कहाँ है। यह पंक्तियाँ बहुत बार पूछी जाती हैं, इसलिए आप इन्हें जरूर याद रखें। लखमुख जिसका मैं आज लौ जी सकी हूँ, वह हृदय हमारा नयन तारा कहाँ है। धीरे धीरे दिन गत हुआ पद्मिनी नाथ डूबे, आई दोषा फिर गत हुई दूसरा वार आया। क्यों पले पीर कर किसी को तू, है बहुत पालिसी बुरी तेरी। और दोस्तों अगले कवि हैं मैथिली शरण गुप्त, भारत भारती से। ये जो है पंक्तियाँ ये बार बार परीक्षाओं में पूछी जाती हैं। केवल मनोरंजन न कवि का कर्म होना चाहिए, उसमें उचित उपदेश का भी मर्म होना चाहिए। और साकेत से, राम तुम मानव हो ईश्वर नहीं हो क्या, विश्व में रमे हुए नहीं सभी कहीं हो क्या। हम कौन थे क्या हो गए और क्या होंगे अभी, आओ विचारे आज मिलकर ये समस्याएँ सभी। ये भी बार बार परीक्षा में पूछा जाता है। और दोस्तों ये उनकी प्रमुख काव्य पंक्तियां हैं जो बार बार परीक्षा में पूछी जाती हैं और बहुत ही प्रमुख हैं, इसलिए इन्हें आप ज़रूर याद करें। और दोस्तों इनके हर जो भाग हैं यानी कि साकेत के, उसकी कुछ ऊपर की दो चार पंक्तियां हर भाग का आप याद जरूर करें, नहीं तो दिक्कत हो सकता है, क्योंकि अब इनकी शुरुआती लाइनें ही परीक्षाओं में पूछ ली जाती हैं और पूछ लिया जाता है कि इन पंक्तियों का सही क्रम क्या होगा, यानी कि कौन पहले आती है और कौन बाद में। यशोधरा से जो प्रमुख पंक्तियां हैं, सखी वे मुझसे कह कर जाते। और सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध जो उनकी पंक्ति है यशोधरा की, अबला जीवन हाय तुम्हारी यही कहानी, आंचल में है दूध और आँखों में पानी। और पंचवटी से, चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही हैं जल थल में, स्वच्छ चांदनी छिटक रही अवनी और अंबर तल में। नाथुराम शर्मा शंकर की पंक्तियां हैं, देशभक्त वीरों मरने से नेक नहीं डरना होगा, प्राणों का बलिदान देश की वेदी पर करना होगा। भड़क भुला दो भूतकाल की सजिए वर्तमान के साज, फैशन फेर इंडिया भर के गोरे गाड बनो ब्रजराज। शंकर नदी नद नदी सन के नीरन की, भाप बनकर अंबर ते उड़ी चढ़ जाएगी। और राम नरेश त्रिपाठी की पंक्तियां हैं, प्रेम स्वर्ग है स्वर्ग है प्रेम, प्रेम असंक अशोक, ईश्वर का प्रतिबिंब प्रेम है प्रेम हृदय आलोक। पराधीन रहकर अपना सुख शोक न कह सकता है, वह अपमान जगत में केवल पशु ही रह सकता है। देश प्रेम वह पुण्य क्षेत्र है, अमल असीम त्याग से विलसित, आत्मा के विकास से जिसमें मनुष्यता होती है विकसित। और जगन्नाथ दास रत्नाकर की पंक्तियां हैं, नंद और जसोमति के प्रेम पगे पालन की, लाड भरे लालन की लालच लगावती।
कान्ह दूत के धव ब्रह्म धूत भय पधारे आप, धारे प्रण फेरन को मति ब्रजबारी की। और वहीं सत्यनारायण कविरत्न की पंक्तियां हैं, अलबेली कहु बेली द्रुमन सो लिपटि सुहाय, धोए धोए पातन की अनुपम कमनाय। पढ़े न अक्षर एक ज्ञान सपने न पायो, दूध दही चाटन में सबरो जन्म गंवायो। और तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।